हेलो फेमली कैसे हो स्वागत है पोकिच्वियों की एक नए वीडियो में तो गाइज आज का वीडियो होने वाला है टॉप 15 बेस्ट वाटर टाइप पोकिमोन जिसको आप GBL बैटल में यूज कर सकते हो specially रेड बैटल जब करने जाते हो वो रेड बैटल में भी यूज कर सकते हो प्लस जब आप कोई भी दोस्त के साथ बैटल करते हो वहाँ पर भी आप यूज कर सकते हो टॉटल 15 वाटर टाइप बेस्ट पोकिमोन का नाम बताने वाला हो अगर आपके पास है उसको लेवेल अप जरूर करना अगर आपके पास नहीं है तो उसको गेट करने की कोशिश जरूर कर लेना तो लेट्स गो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट अफ आप गाइस हम लोग स्टार्ट करेंगे नमबर 15 से तो गाइस बेस्ट वाटर टाइप पोकिमॉन में जो नमबर 15 में आता है उसका नाम है मेगा स्लो ब्रो ठीके उसके बाद आते है नमबर 14 नमबर 14 में आता है एम पहली ओन तो guys number 13, number 13 में आते हैं Samarup तो guys Samarup Pokemon कुछ दिन पहले ही हमें मिला था तो यह Samarup Pokemon number 13 में आता है number 12 में आता है Freligatter number 11 Kingler number 10 Swamprate तो guys अभी number 9 में आता है Gray Ninja इसको लेके बहुत लोग बहुत सारा confusion में है तो भाई बहुत लोग मुझे comment करके पूछते भाई यह Pokemon कहाँ पर मिलेगा तो guys देखो मैं बता दू 2023 के end में Froakie Pokemon का Community Day हुआ था मतलब 2023 में हुआ था तो Froakie Pokemon Evolve होके Gray Ninja बनता है अभी guys एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ Froakie Pokemon कहाँ पर मिलेगा last Community Day के बाद अभी तक Froakie Pokemon का कोई भी spawn नहीं हुआ है वाईल में बट guys बहुत ही जल्दी जो मुझे लगता है Froakie Pokemon फिट से में वाईल में मिलेगा कोई एक event में तो guys आप लोग वो event को आपको follow करना है कौन सा वो event है जहाँ पर Froakie आएगा तो guys चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर दो and guys ये वीडियो में like कर देना ये वीडियो का like में हम लोग रखते है 300 likes जो आपको complete करना है अभी guys आते है number 8 number 8 में आता है shadow gerardos and shadow gerardos guys अगर आपको gate करना है तो team rocket grunt को defeat करके वो आपको gate करना है and three star shadow raid में भी shadow gerardos हमें मिलता है then उसके बाद आते shadow frailigator जो number 7 में आता है and number 6 में आता है shadow swamp rate and guys ये बहुत ही खतरनाक pokemon है ये भी team rocket आपको team rocket के पास से मिलेगा plus three star shadow raid में भी कभी कभी हमें मिलता है तो guys number 5 में आते है कायो ग्रे normal कायो ग्रे number 4 में आता है mega gerardos mega gerardos बहुत ही एक op pokemon है आप लोगों को पता है इसलिए मैंने इसको number 4 में रखा है water pokemon के लिए बहुत ही एक तगरा pokemon है उसके बाद आते mega blast toys जो number 3 में आता है and guys जो number 2 में आता है वो pokemon का नाम है mega swamp rate mega swamp rate बहुत ही swamp rate pokemon वैसे ही बहुत खतरनाक pokemon है उसका mega farm और भी खतरनाक है और guys अभी आते हैं जो number 1 में आता है best pokemon जो कुछ दिन पहले ही हमें मिला था उसका नाम है primal kaiogre yes guys primal kaiogre number 1 water type pokemon में आता है तो guys यही था total video यह 15 pokemon अगर आपके पास है यह 15 pokemon को अच्छे से रखना और उसको power up करके रखना water type pokemon best pokemon से और अगर नहीं है तो वो pokemon को gate करने की कोशिश करो तो चलो guys मिलते है guys next video में तब तक के लिए channel को subscribe कर देना and guys video में like कर देना